माइग्रेन नीद पूरी ना हो तो सर में दरद हुजता है ऐसे लगता है जैसे तेश देश आवाज आ रही है पहले तो मैं आपको घर का देशी नुकसा बताऊंगे कि देशी नुकसा आप कैसे डाल सकते हैं क्योंकि वो पहले भी हमारे जो बड़े बुजुरुग थे वो डाला करते थे और मैं आपको सारा सिस्टम बताऊंगे किस तरह से इसे करना है बिल्कुल आपको रिलीफ मिलेगा कोई भी आपको टैंसन नी होगी सूरज को देख कर के भी कुछ इलाज किया जाता था जैसे सूरज देवता जब जा रहे होते हैं सामके टाइम पर तभी जो है उनको दिखा करके आटा फैंक दिया जाता था या फिर थोड़ा सा गुड़ की डली तोड़ करके खालिया जाता था उससे यह माइगरेन का दरट ठीक हो जाया करता था तो यह जो देशी निक्सी है इनके साथ साथ आप अगर दवाई बगेरा ले रहे हैं तो आप वह भी लेंगे तो भी उससे भी बहुत चारफ हाइदा होगा सबसे बड़ी बात है आजकल बच्चों को भी यह चीज होने लग गई है बच्चा बता नहीं पाता है कि मेरे सर में दर्द है बस चिडाट बरा गुसा करना मारना चीखना यह चीज़े हो जाती है थोड़ा सा अपने लेप्टॉप पे बैठा कुछ काम किया तो वहाँ पर सरदर्द हो जाता है फोन देखने लगे वहाँ पर सरदर्द हो जाता है समझ में नहीं आता है क्या करें यह तो थोड़ी थोड़ी शिम्टम होते हैं इस चीज के माइग्रेन यानि की सर का आधा दर्द बहुत तेज होता है बहुत ज़्यादा दिक्कत इसमें होती है कान मे भी कई वर आवाज आने लग जाती है, आप लोग को पता है, कई वर कान में भी आवाज आने लग जाती है, सोने पर नीद नहीं आती है, बात करने को मन नहीं करता है, जी मिचलाने लगता है, ऐसे लगता है जैसे कोई अभी मुझे उल्टी आ जाएगे, रिलेक्स होने की से नहीं से सई किया गया तो क्या करें इसका इलाज घर का अगर में देशी इलाज बताऊं तो जैसे पहले हम लोग मालिष किया करते थे आपको पता है पहले हमारे जितने भी बड़े बुजुर्ग हुआ करते थे मालिष करके शनान किया जाता था मालिष बहुत जरूरी होती यह है घर का देशी घी गाय का देशी घी होना ची है ध्यान रखे का चाहर आपको गाओं से मंगा हाना पड़े चाहर आपको महेंगा लेना पड़े गाय का देशी घी की लेजिएगा अगर आपके पास कोई औ congressional नहीं है कि हम घाय का इंग ले शकते हैं इसके बदले में आप बादाम का तेल ले लीजिएगा बादाम का तेल बहुत बढ़िया होता है आप सभी को पता है मुझे कहने की जुरुत नहीं है ये दोनों चीजों को आप ले सकती है जबर्दस्ट नुगसा है क्या करे इसका इसकी अगर आप मालिश करते हैं जहांपर स आप देखेंगे एक हपते के अंदर नदर छू आपको नजर आएगा ये माइकरें जो माइकरेंट और क्या करें अगर आप तेल मालिस नहीं कर सकते हैं आप कईयों को तेल मालिस करने जना गबराट उने लग जाते हैं आप ये देशी घी को गुनगुना करके ध्यान रखेगा सिधी गैस पर गरम ना करें कुछ गरम पानी ले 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 उसके बार नीचे रखें इसके उसके उपर रखें और फिर मामुली सा गुनगुना घी या गुनगुना तेल जो भी ये गुनगुना करें उसे नाक में डाले दो दो बुंद नाक में डाले, अच्छे से एक नाक को बंद करें और दूसरी नास से आप खीचे, रात के सोते टाइम पे डाल सकती है, और अबलिकेट नाओ इस चीज का देखे, दूसरा तरीका अगर आप लोग ये जंजट में नहीं पढ़ना चाहते हैं, तो आप ये करके नहीं इसे चाही में डेली बना सकते हैं, आप लोग को पता है ने गिलोय का कितना फायदा है, तो इन चीजों से ही ये चाही बनाई गई है, साथ में जो है, ये देखे, शिरफ एक चमश हमें लीना है, और बस इसे उबालना है, तो ये जो हमारी जो आयुर्वेदी कि कि इसे इनदर जो गिलोय वगेरा है ये अपना छोड़ देंगे और ये जो चीज़ी है ये अपना असर छोड़ देंगे, उसके आपको पता है इनके कितने फायदी है, बस इसे उबाल लीजिए, जब आप इसे दो सी तीन में अच्छी से उबालेंगे, इसके बाद आप इ दीती है मैं जैसे कहा गुढ़ ये पुराना गुड़ देखिए मेरा मिरा तो ये बहुत ज्यादा हेल्धी होता है जैसे मैंने का सुम खर आप ना दाने आप उसे ऐसे ही पी सकते हैं और आप ढूर करें तो आप इस चाय को पिक निकल जाए आपके सार में हम अरह्म जो और अगर Kental Beni खेए गाल जाता है तो ये देट सब दो महिने यह तो से टीन महिने में खतम हो जाते है देडी सब चाइओ की तरही तरही ले ले लिए ने चाहिए तब लेन जिन działa कि तब ले है धरकिано सब चीज लिखी हुई है मैंने सोचा चलिए मैं आपके साथ यह भी शेयर कर दूँगी मैंने भी यह जो किसी को पर अजमा के देखा था तो बहुत बढ़िया उसको रिजल्ट आयदा और यह बहुत मैं भी ऐसे कभी-कभी ले लेती हूं को यह अच्छी बात है इसमें जो है में दिमाग सांथ रहता है साथ में हमें ताकत मिलती है बुष्ट अप मिलता है बोडि को बहुत अच्छी ही ही ए जो हर बेकचैर के लूब के दर्ल बहुत ही कहां बंढ़कर८केंब अपनी बिमारी डंडी को उबाल करके चाय के अंदर पीना चाहिए तो इतने इसके अंदर फायदे हैं आप देख लिए अगर आपको इसे लेना है तो मैं लेंक इसे डिक्स्वर्स में दे दूँगी जो आप इसमें से जाकर के खरी सकती है बस उबल चुके चाय बिल्कुल बनकर तयार है बस इसे हम पिएंगे गर्मा गरब और इसे देखें जैसा भी पुराना सर्ददो ये गायब हो जाएगा बस इसके सासात और क्या होना है इसके सासात आपको इसमें एक कैप्सुल मिलेगा और साथ में जो है इसमें डीटॉक्स वाटर मिलता है यानि कि जो मैंने आपको करता है ऐसे बॉडि में कुछ गंदिगी ऊजाता है यानि विए खूण गाला हो जाना यह १ की जैसे हो जाता है तो यह उसे अच्छा करता है कुम कूर साफ करता है अलग करते त emphasizing कcked उड़ा और दो को एल चाहलें और वोट इसमिंपल तरीका मैं ने आपको दो से तीन तर दिना निन बढ द्रखे ले आप पीन जाने ने बाँने में भी तेन पिते थे। बाधाम को या थे, दिमाग में जाता है। तो जब आप नाक के रस्ते घीर डालेंगे, वो सीधा दिमाग मी जाएगा, और आपको रेलेक्स करेगा, आप एकदम माईग्रेन से मुक्त हो जाएगे, आपको इसमें से कौन सी जानकरी अच्छी लगी, अगर आप लोग भी कोई दादी ने आपने बताया होगा कि सूरज क अगर हम इस तरह से डालते हैं, उससे दरदूर तो जरूर आप बताईएगा, यह थी छोटी सी जानकरी, ऐसी आपको और किस चीज में आपको जानकरी चीए, यह भी मुझे जरूर बताईएगा, मिलती हूँ फिर से एक ऐसी ही नहीं